नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का AYfi online classes में। तो hindi का आपका नेक्स्ट पार्ट में आपका ये पार्ट नंबर ग्यारह है, यानी कि आपके hindi के जो टेस्ट है आपके ग्यारह टेस्ट आपके कंप्लीट कर चुके हैं। ये हमारा पार्ट नंबर सॉरी बारहवां है, बारहवां टेस्ट है। ग्यारह टेस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। आपने ग्यारह को नहीं देखा तो जाके चैनल पर जाके जरूर देख लेना। और सभी इन क्लासों की मैं आप आपके लिए प्लेलिस्ट भी बना दूंगा, आपको एक जगह पर ये सारी क्लासें आपको मिल जाएंगी। hindi की एक जगह पर मिल जाएगी और इससे पहले जो आपकी जो hindi की और GK की होती है, GK का एक जगह पर मिल जाएगा। Reasoning की क्लास आपको एक जगह पर पूरा संपूर्ण क्लास आपको एक जगह मिल जाएगी, याद रखना है। सभी क्लासों को देख लेना। hindi के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके बीस क्वेश्चन आपके रोजाना कराए जाते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। देखो अपना लेवल आप स्वयं देखें, आप कितनी, यदि आपको इस का इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर यदि आपको आ जाए तो आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। देखिए hindi इतना कठिन नहीं आता है, याद रखना है, इतना कठिन भी आपका hindi नहीं आता है। यह जो क्वेश्चन पेपर है मैं आपके लिए बता दूं, इससे पहले हमने शिफ्ट यानी कि आपके शिफ्ट थर्ड का यानी कि शिफ्ट फोर है आपकी, यानी यानी कि आपकी चौथी शिफ्ट जो है आपकी छः तारीख को छः फरवरी दो हज़ार तेईस को आपका एग्जाम हुआ था। ये चौथी शिफ्ट का hindi का क्वेश्चन पेपर हम करने वाले हैं, जिसमें हमारे क्वेश्चन रहेंगे बीस क्वेश्चन, याद रखना है। रोजाना बीस क्वेश्चन आपके रहते हैं hindi का। इससे पहले हमने सुबह साढ़े दस बजे, सुबह साढ़े दस ए एम पर आपकी इसी शिफ्ट फोर का GK का क्वेश्चन पेपर कंप्लीट किया। यदि आपको नहीं, उनको नहीं देखा है तो जाके चैनल पर जाके जरूर देख लेना। सभी क्लास इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ये आपकी इवनिंग में शिफ्ट जो हुई थी उस क्वेश्चन पेपर को आपके रोजाना करा रहे हैं। सभी साथ साथ आंसर देते रहेंगे और अपना स्कोर कार्ड जरूर लिखना है। अंत में आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, hindi के आपके दो पार्ट होते हैं, यानी कि आपके hindi और इंग्लिश चुना जाता है। ज़्यादातर विद्यार्थी hindi चुनते हैं। hindi को मैं आपके लिए कंप्लीट कराऊंगा। एग्जाम से पहले आपको पूरा कंप्लीट आपको क्वेश्चन पेपर आपके हो जाएंगे दो हज़ार तेईस में जितने भी एग्जाम हुए। देखिए पहला क्वेश्चन है, शायद विद्युत आज घर आ जाए। विद्युत आज घर आ जाए, सामान्य भविष्य काल का प्रयोग करते हुए उपरोक्त वाक्य को पुनः लिखिए। इसमें सामान्य भविष्य काल का प्रयोग आपको इसमें करना है और इसे पुनः आपको लिखना है। चलिए लिखिए किस प्रकार से इसे लिखा जाएगा, बताइए। तो इसका किस प्रकार से विद्युत घर आज घर आएगा, यानी कि आपके भविष्य की बात करें, ये आगे आज घर आ जाएगा, आज घर आ जाए। अब हम भविष्य में बात करें, सामान्य भविष्य के अंदर विद्युत आज घर आएगा, ये आपका बनेगा ऑप्शन फर्स्ट ही आपका सही आंसर याद रखना है। आ रहा होगा, ये नहीं होगा, आया था, आया, ये भूत में चलेगा। फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, विद्युत आज घर आएगा, भविष्य की बात कर रहा है इसमें। फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का, याद रखिए सभी सभी इंपॉर्टेंट है। जो इस चैनल पर विद्यार्थी नया जुड़ा है सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन कॉल कर लेना। आपकी रोजाना क्लास आपको यदि आपको देखनी है, आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑल करना, जिससे आपको नई क्लासों का नोटिफिकेशन आपको पास पहुंच सके और वीडियो को सेशन को शेयर कर दें। अगला क्वेश्चन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, निम्न वाक्य में रेखांकित शब्द के सही विलोम शब्द से रिक्त स्थान की आपको पूर्ति करनी है। चलिए करिए, रिक्त स्थान की पूर्ति किस प्रकार से होगा बताइए। ये सवाल है आपका, सज्जन मृदुभाषी होते हैं लेकिन दुर्जन खाली स्थान होते हैं। आपको रेखांकित जो शब्द है मृदुभाषी शब्द का क्या सही विलोम शब्द, आपको जो मृदुभाषी ये जो आपका शब्द है इसका आपको विलोम शब्द बताना है, क्या विलोम शब्द हो जाएगा, उससे आपकी इस रिक्त स्थान की पूर्ति होगी। मृदुभाषी का विलोम शब्द क्या होगा बताइए। तो क्या जाएगा कटुभाषी, क्या जाएगा आपका कटुभाषी, इस जगह पर आपका जाएगा कटुभाषी, याद रखना है। कटुभाषी आपका मृदुभाषी का विलोम भी याद रख लेना, यह भी आपको हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड आपके क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर तीसरा, निम्न वाक्य में रेखांकित शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प आपको चुनना है। सेम पैटर्न क्वेश्चन पेपर का आपका सेम पैटर्न चल रहा है। पिछले जो आपकी जितनी भी शिफ्ट कराई है हमने अब तक ग्यारह शिफ्ट जो हुई हैं उन सभी के अंदर सेम शिफ्ट सवाल आपसे इसी प्रकार के आपसे पूछे जा रहे हैं। आपको थोड़ा बहुत चेंजेस है, याद रखना है। जिसके पास कुछ भी नहीं हो वह वाक्य वह क्या खाएगा। इस रेखांकित शब्द यानी कि रेखांकित जो शब्द समूह है इसमें आपको सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प आप एक विकल्प आप कौन सा चुन सकते हैं, जिसके पास कुछ भी नहीं हो बताइए। जिसके पास कुछ भी ना हो यानी कि आपका अंकिंचन अकिंचन आपका तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ये शब्द आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर करना है। प्रश्न है, यशोदा व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है। यशोदा जो है आपके क्या है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है जिसे जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग करने से कौन सा विकल्प शुद्ध होगा बताइए। आपसे सीधा ये नहीं पूछा कि शुद्ध वाक्य कौन सा है, शुद्ध कौन सा है। आपसे पूछेगा यशोदा आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है, इसे आप किसमें जातिवाचक संज्ञा शब्द में प्रयोग करके करने से कौन सा विकल्प शुद्ध हो जाएगा बताइए। आंसर करिएगा। जातिवाचक, कृष्णा की माँ यशोदा, यशोदा की तस्वीर मैंने देखी, यह भी गलत हो जाएगा। यशोदा हमारे घर की लक्ष्मी यानी कि जातिवाचक संज्ञा यशोदा हमारे घर की लक्ष्मी है। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे। थर्ड नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में अशुद्ध वर्तनी वाले वाक्य का चयन करना है। जो अशुद्ध वर्तनी वाला वाक्य है उसका चयन करिए। देखिए, यद्यपि हम अपढ़ हैं तथापि बद्दू नहीं, यहीं से आपको देखिए अपढ़ नहीं होता अनपढ़, बुद्धू बद्दू नहीं हो बुद्धू होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका सही आंसर होगा, आगे आपको बढ़ना ही नहीं है। अशुद्ध वाक्य आपको अशुद्ध वर्तनी वाले वाक्य का आपको चयन करना है। घर में बिस्तर है, बर्तन आदि हैं, सही है। राम कसरत करता है ताकि वह पहलवान बन जाए, सही है। जो धन का भूखा है वह साधु नहीं है। आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन में ही अशुद्धि आपको दे रखी है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न, निम्न वाक्य में रेखांकित शब्द के लिए विकल्पों में से सर्वाधिक उपयुक्त शब्द कौन सा होगा, उसे आपको छांटना है। देखिए, मैं आज भारी दुखी हूँ, जो भारी शब्द है यह आपका रेखांकित शब्द है, इसकी जगह पर कौन सा शब्द आएगा उसे आपको उपयुक्त शब्द हो सकता है। बताइए, बहुत गंभीर, सही या फिर हल्का। मैं आज बहुत दुखी हूँ, यहाँ पर क्या जाएगा, भारी की जगह पर क्या जाएगा, बहुत आपका जाएगा, याद रखेंगे। मैं बहुत, मैं आज बहुत दुखी हूँ, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन का, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। चलिए बताइए आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सात है आपका, जिस पर मुकदमा चल रहा हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द बताइए। जिस पर मुकदमा चल रहा हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या हो जाएगा, अभियुक्त, यानी कि जिस पर मुकदमा चल रहा हो यानी कि अभियुक्त आपका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर होगा क्वेश्चन का, सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द क्या होगा जो व्यर्थ की बातें करता है। जो आपका सार्थक शब्द क्या होगा वाक्यांश के लिए, जो व्यर्थ की बातें करता है उसके लिए वाचाल, जड़, कठोर या फिर वक्ता। बताइए क्या कहेंगे, जो व्यर्थ की बातें करते हैं वाचाल कहते हैं उसे, क्या कहेंगे, वाचाल कहा जाएगा, याद रखना है वाचाल, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विकल्पों में दिए गए किस वाक्य में निम्न शब्द के सही पर्यायवाची का प्रयोग किया गया है। मछली, मछली का सही पर्यायवाची शब्द का प्रयोग करके इस वाक्य को बनाया गया है, उस वाक्य का नाम बताइए। आंसर करिए सभी फटाफट से, क्या आंसर क्वेश्चन का। मछली का पर्यायवाची सर्पगंधा पानी में रहता है, देखिए सर्पगंधा ये आपका गलत हो जाएगा, मछली का पर्यायवाची नहीं है। मत्स्य जल में रहती है, बिल्कुल आपका सही हो जाएगा सेकंड नंबर ऑप्शन, मत्स्य जल में रहती है, इसमें आपके मछली का पर्यायवाची हो जाएगा। हस्ती जल में रहती है, इग्लू पानी में रहती है, आपका गलत होंगे। सेकंड नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, दिए गए मुहावरे में रेखांकित अंश के स्थान पर सबसे उपयुक्त विकल्प कौन सा होगा। ये मुहावरा है आकाश से गिरा जमीन पर, जमीन पर अटका। ये जो जमीन है आपका, जो आपका जमीन है ये आपका क्या है, रेखांकित शब्द है, इसकी जगह पे रेखांकित शब्द से सबसे उपयुक्त विकल्प आपको चुनना, आम, अमरूद, नारियल या फिर खजूर। बताइए क्या आंसर होगा, आंसर करिएगा सभी भाई। तो देखिए याद रखें यहाँ पर क्या जाएगा, आकाश से गिरा खजूर पर अटका, यहाँ पर क्या जाएगा आपका, जमीन की जगह पे क्या जाएगा, खजूर, याद रखना है खजूर पर अटका, फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, धरती माता की पूजा करनी चाहिए। धरती जो है आपकी ये क्या है, एक अंडर यानी कि रेखांकित शब्द है। उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द के शब्द के उचित पर्यायवाची शब्द का चयन इन विकल्पों में से करना है। धरती का पर्यायवाची शब्द क्या होगा बताइए।
धारा, दिया, वसुधा या फिर तन्या। धरती का होता है वसुधा, क्या हो जाएगा? वसुधा, याद रखना है। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही हो जाएगा करेक्ट आंसर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुहावरे का अर्थ, किस मुहावरे का अर्थ है आपका जी दुखाना? बताइए, जी दुखाना इस मुहावरे का बताइए कौन से मुहावरे का अर्थ है, आंसर करिएगा। देखिए जी दुखाना का मतलब देखिए याद रखना है, छाती पर सांप लौटना गलत हो जाएगा, छक्के छुड़ाना, जी दुखाना ये थोड़ी होगा आपका है, धज्जियां उड़ाना ये भी नहीं होगा, छाती पर मूंग दलना यानी कि आपके जी को दुखाना, फोर्थ नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, छाती पर मूंग दल रहा है, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न वाक्य में रेखांकित शब्द के विलोम से दिए गए वाक्य का रिक्त स्थान पूर्ति कीजिए। जो आपका रेखांकित शब्द रखा परिश्रमी, इसका आपको विलोम शब्द बताना है और साथ फिर उसके बाद में इस रेखांकित शब्द है इसका आपको प्रयोग करना है। देखिए वाक्य है परिश्रमी व्यक्ति सदैव अपना लक्ष्य प्राप्त करते हैं और खाली स्थान व्यर्थ में समय नष्ट करते हैं। जो आपके परिश्रमी है ये आपका क्या है, रेखांकित शब्द है, इसका आपको विलोम शब्द बता दीजिए। परिश्रमी का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? परिश्रमी का क्या होगा? आलसी। यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका? आलसी आपका आ जाएगा, आलसी से भर दीजिए खाली स्थान को। सेकंड नंबर ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का, सभी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन चलिए बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, निम्नलिखित वाक्य में त्रुटि आपको पहचानिए। उसने चार मन चावल खरीदी, इसमें आपका त्रुटि कौन सा होगा उसे आपको छांटना है। बताइए, सवाल में बोला है उसने चार मन चावल खरीदी, खरीदी थोड़ी होगा, उसने चार मन चावल खरीदा, ये आपका होता ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही आंसर जगह। ये इसमें आपकी अलग त्रुटि है, इनकी अशुद्धि है। उसने चार मन चावल खरीदी नहीं, चार मन चावल खरीदा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही जगह। अगला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संबंध कारक चिन्ह नहीं है? यानी कि आपके कौन सा शब्द है जो आपका संबंध कारक चिन्ह नहीं है, आपको बताना है। संबंध कारक चिन्ह बताइए कौन सा हो जाएगा। संबंध कारक चिन्ह कौन कौन से होते हैं? का, की, के। आपने सुना संबंध का की के, संबंध का की के, ये आपका है कारक चिन्ह, संबंध कारक चिन्ह नहीं है, आपसे उसे पूछा गया है कौन सा नहीं है। देखिए का है, की है, के है, ये आपका हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन अब आपका आ जाता है गद्यांश। देखिए आज की क्लास में जो गद्यांश है वह आपके काफ़ी बड़ा है, टाइम लेने वाला गद्यांश है, याद रखना सभी को, काफ़ी टाइम खींचने वाला गद्यांश है, इसे ध्यान से आपको पढ़ना है तब आपको आंसर देना है। तो चलिए देखिए आपको गद्यांश कंप्रेंशन दे रखा है और आपके जो आपके इसमें दिए होंगे खाली स्थान उनको आपको भरना है।
सबको दिखाई तो दे रहा है ना। देखिए गद्यांश है आपका तानाशाह जन जनमानस के, तो मैं आपके लिए बड़ाई कर देता हूँ, ऑप्शनों को हम देख लेंगे बाद में। देखिए तानाशाह जनमानस के, आपको दे रहा है तानाशाह जनमानस के खालिस्तान को कोई महत्व नहीं देता, यह आपको दे रखा है। तो ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। देखिए तानाशाह जनमानस के सुषमता, जागरण, आचरण या फिर स्वरूप, किसको महत्व नहीं देता? तो याद रखेंगे यह आपका हो जाएगा इसमें आंसर जागरण को। तानाशाह जनमानस जागरण को महत्व नहीं देता है। यहाँ पर आपको क्या आ जाएगा, जागरण आपका सही जाएगा। जागरण को कोई महत्व नहीं देता है, उसका निर्माण ऊपर से चलता है किंतु यह लादा हुआ भार स्वरूप निर्माण हो जाता है। सच्चा राष्ट्र निर्माण वह है जो जनमानस की तैयारी पर आधारित रहता है। योजनाएं शासन और सत्ता बनाए और उन्हें कार्य रूप कार्य रूप में परिणत भी करें, किंतु साथ ही उन्हें चर चिरस्थायी बनाए रखने एवं पूर्णतः उद्देश्य पूर्ति के लिए यह आवश्यक है कि जनमानस उन योजनाओं के लिए तैयार हो। स्पष्ट शब्दों में हम कह सकते हैं कि सत्ता राष्ट्र निर्माण की दूसरा आपका खालिस्तान है। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आज की क्लास में जो आपके शिफ्ट नंबर आपकी जो बारहवां शिफ्ट हम कर रहे हैं, इसमें आपका पहला आपको दिया हुआ है कि गद्यांश आपके क्या है, थोड़ा सा टाइम लेने वाला है और थोड़ा हार्ड लेवल का भी है, याद रखें। देखिए अब आपको दूसरा खालिस्तान को बनाए, आपको दिख रहे होंगे आपके सत्ता राष्ट्र निर्माण रूपी खालिस्तान के लिए हल चलाने वाले किसान का कार्य कार्य तो कर सकती है। फसल, परियोजना, जंगल या फिर मशीन, इनमें से आंसर आपको छांटना है। बताइए फसल, परियोजना, जंगल या फिर मशीन, इनमें से क्या आंसर होगा आपका? सत्ता राष्ट्र निर्माण रूपी, राष्ट्र निर्माण रूपी यानी कि फसल के लिए यहाँ पर क्या जाएगा आपका, फसल आपका जाएगा, यानी कि आपका सेकंड नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, फसल रूपी, यानी कि फर्स्ट नंबर ऑप्शन, सॉरी आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका सही होगा, फसल रूपी याद रखना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फसल रूपी याद रखेंगे, याद रखेंगे क्या आंसर होगा आपका, फसल रूपी याद रखना है, फर्स्ट नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला, देखिए यहाँ तक हमने कर लिया था, यानी कि फसल रूपी के लिए हल चलाने वाले किसान का कार्य तो कर सकती है किंतु उसकी भूमि जनमानस को नहीं बना बनानी पड़ेगी, अन्यथा फसल या तो हवाई होगी या फिर गमलों की फसल होगी। इस फसल को किस किस बुभुक्षित के सामने रखेगी शासन सत्ता, यह प्रश्न खालिस्तान में। अब आगे आपका अठारहवां क्वेश्चन है, यह प्रश्न खालिस्तान में मस्तिष्क, चित्त, कलेजी या फिर हृदय में से आपको छांटना है। चक्कर की चक्कर ही काटा करती है, कहाँ पर आपके यह प्रश्न मस्तिष्क में, आपके दिमाग में क्या आ जाएगा, मस्तिष्क आपका यहाँ पर आ जाएगा, मस्तिष्क में चक्कर ही काटा करती है, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन का, मस्तिष्क आपका ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है, काटा करता है। यह जनमानस किस प्रकार तैयार होता है, इस प्रश्न का उत्तर आपको समाचार पत्र देगा। निर्माण काल में यदि समाचार पत्र सत्य समालोचना के उतर कर ध्वंसात्मक हो गया हो तो निश्चित रूप से वह आपको फोर्थ नंबर के खाली स्थान की ओर चलते हैं। निश्चित रूप से आगे दे रखा है, निश्चित रूप से वह क्या हो जाता है, सफल, कर्मनिष्ठ, कर्तव्य या फिर कर्मठ। बताइए आंसर करिए क्या हो जाएगा। याद रखिए कर्तव्यच्युत, याद रखना यहाँ पर क्या जाएगा आपका कर्तव्यच्युत आपका जाएगा यहाँ पर इस जगह पर ऑप्शन नंबर तीस आपका सही होगा। इस क्वेश्चन हो जाता है कर्तव्यच्युत, याद रखना है। किंतु सत्समालोचना निर्माण के लिए उतनी ही आवश्यक है जितना निर्माण का समर्थन। जनमानस को तैयार करने के लिए समाचार पत्र किस नीति को अपनाए, यह प्रश्न अपने में एक विवाद के लिए है, क्योंकि भिन्न भिन्न समाचार पत्र भिन्न भिन्न नीतियों का उद्देश्य बना करके खालिस्तान होते हैं। अब पांचवें नंबर के क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। बताइए क्या आंसर होगा पांचवें नंबर के क्वेश्चन पर, आंसर करिए। इसका आंसर सभी का फटाफट से आना चाहिए भाई, क्या आंसर होगा बताइए। इस यानी कि आपके नीतियों को उद्देश्यों को बना करके क्या करते हैं, प्रकाशित। यहाँ पर क्या जाएगा आपका प्रकाशित, याद रखना यहाँ पर आपको जगह प्रकाशित होते हैं। ऑप्शन नंबर तीसरा आपका सही आंसर होगा क्वेश्चन का। देखिए आज का जो गद्यांश था काफी बड़ा था, टाइम लेने वाला गद्यांश था, याद रखना है। इस प्रकार का गद्यांश का पैटर्न आपका थोड़ा सा चेंज हो रहा है गद्यांश का, याद रखना hindi के अंदर, याद रखिए। तो ये थे आज के क्वेश्चन। 20 क्वेश्चनों में से आपने कितने क्वेश्चन किए हैं आप हमें कमेंट में फटाफट से आप दे दीजिए आंसर अपना कितने कर पाएँ। जो इस चैनल पर पहली बार जुड़ा है उनसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें यदि आपको कंटेंट पसंद आए तो। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में जितने आपसे SSC GD एग्जाम की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं उन सभी तक वीडियो को लिंक को शेयर करा करें, जिससे और भी विद्यार्थी आपके जुड़ सकें एग्जाम के लिए, आप अपना टेस्ट कितना क्वेश्चन सही कर पाएँ, अपना आकलन कर सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।